हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel stock market zero nine M में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कल के दिन मतलब मंडे के दिन मार्केट जो है वो कहाँ काम कर सकता है और कहाँ रुक सकता है और कहाँ सपोर्ट और कहाँ रेजिस्टेंस है, सब बात करेंगे। ये जो है आप देख रहे हैं चार्ट, Bank nifty का पाँच मिनट का चार्ट हम लोग ओपन करके रखे हैं जो आप देख रहे हैं, ठीक है। तो मार्केट में पहले ये जान लेते हैं दोस्तों, लास्ट वीडियो में जो मेरा प्रेडिक्शन था दोस्तों Bank nifty के बारे में, आइए वो हम लोग अपना मेरा यूट्यूब चैनल पे ही जा करके सुन लेते हैं कि मैंने क्या बोला था, ठीक है। इस लेवल के ऊपर अगर फ्लैट खुल, अगर गैप अप खुलता है यहाँ पे तो क्या करना होगा। अगर गैप अप खुलता है दोस्तों, खुलने के बाद जो अपना आज का क्लोजिंग है, आज का क्लोजिंग के नीचे नहीं जाता है और इसके ऊपर सस्टेन करता है बीस से तीस मिनट और उसके बाद ऊपर निकल जाएगा इस लेवल को, तब हम लोग टारगेट जो है वो लेंगे। जो पहला टारगेट होगा चौवालीस दो सौ का होगा, एक बहुत छोटा टारगेट दिए हैं दोस्तों। और जो दूसरा टारगेट होगा हमारा वो होगा ये जो कि है चौवालीस हज़ार चार सौ, और तीसरा टारगेट होगा चौवालीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस का। ये तीन टारगेट के लिए हम लोग ऊपर में काम कर सकते हैं अगर मार्केट इसके ऊपर रहा और आज के क्लोजिंग के नीचे नहीं आया तो, ठीक। आप सभी ने देखा दोस्तों मैंने लास्ट वीडियो में क्या बोला था कि अगर मार्केट इस लेवल को क्रॉस करता है, ठीक है, जो कि ये लेवल था यहाँ, इसको अगर क्रॉस करता है तो क्रॉस करते ही हम लोग को कॉल लेना है। तो मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ दोस्तों, नीचे जाने का कोशिश किया लेकिन नहीं गया। पहला राउंड में इसको ब्रेक नहीं कर पाया, लेकिन दूसरा राउंड में इस कैंडल में ब्रेक किया दोस्तों। हम लोग यहाँ पर एंट्री बनाए थे और यहाँ के एंट्री के बाद देखिए दोस्तों, पहला टारगेट हमारा ये था और दूसरा टारगेट हमारा ये था जो कि चौवालीस पाँच सौ छब्बीस मैंने बोला था और एग्जैक्ट वहीं पर मार्केट टच किया। तो हमारा एनालिसिस जो है दोस्तों लगातार सही हो रहा है, आप वीडियो में जा करके देखिए, ठीक है, और हमारा एनालिसिस से आपको सीखने को भी मिलेगा दोस्तों। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि मंडे के दिन जो है मार्केट कहाँ काम करेगा उसके बारे में। तो मंडे के दिन दोस्तों हमारा क्लोजिंग पहले देख लेते हैं कहाँ है। क्लोजिंग हमारा चौवालीस हजार चार सौ पे क्लोजिंग है हमारा फ्राइडे के दिन का। तो अब मार्केट में हम लोग दोस्तों तीन सपोर्ट और तीन रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ करके रखे हैं, ठीक है। तो पहले बात करते हैं कि अगर मार्केट जो है, अगर मार्केट जो है यहाँ पे फ्लैट खुलता है, ठीक है, खुलने के बाद मार्केट यहाँ पे रुकता है, ठीक है, रुकने के बाद अगर हमको देखना है दोस्तों ये लाइन और ये लाइन के अंदर रहेगा अगर मार्केट इस एरिया में तो ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है, सेफ ट्रेडिंग रहेगा दोस्तों। इस एरिया में अगर आप ट्रेडिंग नहीं करिएगा, अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो इस एरिया को छोड़ दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। अगर इस एरिया को छोड़ देते हैं आप और यहाँ पे ट्रेड नहीं लेते हैं तो आप ज़्यादा प्रॉफिट में रहिएगा, बात मानिए दोस्तों, ठीक है। तो अगर इसके ऊपर फ्लैट खुलने के बाद अगर इसके ऊपर निकलता है मार्केट, जो कि लेवल है चौवालीस हजार पाँच सौ छत्तीस का, तो ही हम यहाँ पर कॉल लेंगे। और जो हमारा टारगेट होगा नेक्स्ट चौवालीस हज़ार सात सौ का पहला टारगेट होगा। दूसरा टारगेट आइए बात कर लेते हैं। पहला टारगेट ये होगा दो चौवालीस हज़ार सात सौ अट्ठाईस, दूसरा टारगेट होगा चौवालीस हज़ार नौ सौ पचास। ये दो टारगेट के लिए हम लोग ऊपर के लेवल पे काम करेंगे। अगर दोस्तों अगर मार्केट मान के चलिए फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को ब्रेक कर देता है, ठीक है, तो हम लोग जो है पहला टारगेट के लिए काम करेंगे नीचे की तरफ पी की तरफ, जो कि होगा तैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास का, और दूसरा होगा तैंतालीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस का। ठीक है दोस्तों, अगर ये भी लेवल ब्रेक हो जाता है मंडे के दिन, तब हम लोग तैंतालीस हज़ार छः सौ तक का भी टारगेट देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर इन केस मान के चलिए गैप अप होता है इस लेवल के ऊपर ही, तो तुरंत कॉल नहीं लेना है, वेट करना है। थोड़ा सा जो देखना है कि आज आज का जो क्लोजिंग है, आज की क्लोजिंग ऊपर होने के बाद आज की क्लोजिंग के आसपास टच करके वापस इस लाइन को ब्रेक करे दोबारा, तभी कॉल लेना है, नहीं तो नहीं लेना है। ठीक है दोस्तों, ऐसा भी होता है कि इसके ऊपर गैप अप करके मार्केट नीचे आ गया और आज का जो क्लोजिंग है उसको ब्रेक करके ये लाइन भी ब्रेक करके नीचे चला गया। तो थोड़ा सा सतर्क रहिएगा गैप अप गैप अप के केस में। ज़्यादा बेटर होगा दोस्तों कि अगर हम लोग को मार्केट जो है फ्लैट मिल जाए, फ्लैट के केस में बहुत अच्छा रहेगा। फ्लैट होने के बाद इस लेवल इस लेवल का ब्रेक का वेट करना है, थोड़ा सा मार्केट टाइम बिता देगा यहाँ पे, ठीक है, उसके बाद डायरेक्शन देगा तो अच्छा खासा जो है हमारा प्रॉफिट होगा और डायरेक्शनल मूव हम लोग को मिलेगा, जो कि ऑप्शन बायर चाहते हैं। ठीक है दोस्तों, इस रेंज में नहीं फंसिएगा, हो सकता है कि आपका प्रीमियम डीके करे इस इस रेंज में, इसलिए इस रेंज में फंसना नहीं है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि अगर मान के चलिए कि मार्केट जो है गैप डाउन होता है, गैप डाउन होने के केस में गैप डाउन होते ही इसको अगर ब्रेक कर देता है तब आप जरूर कॉल पुट ले सकते हैं, जो कि हमारा पहला टारगेट ये होगा, दूसरा ये होगा। ये दो टारगेट के लिए आप पुट ले सकते हैं। इस दोस्तों इन केस मान के चलिए गैप अप होने के बाद इस इसको सपोर्ट मानता है इस लाइन को, जो कि है चौवालीस हजार दो सौ तीस का सपोर्ट अगर लेता है और रिवर्सल दिखाता है तो वेट करिए, इस लाइन को ब्रेक करने दीजिए, तभी आप कॉल लीजिएगा। इस रेंज में कोई काम नहीं करना है, बस इतना जान लीजिए, इसके ऊपर और इसके नीचे ही काम करना है। इस रेंज को पूरा छोड़ दीजिए, ठीक है, इस ठीक है दोस्तों। अब हम बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए हमारा एनालिसिस जरूर देखिए, लाइक फॉलो जरूर करिए दोस्तों, और हमारा वीडियो में बहुत अच्छा एनालिसिस मिल रहा है। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, लाइक फॉलो जरूर करिए, क्योंकि बहुत छोटा यूट्यूब है हमारा और इसको बड़ा बनाना सब आपके हाथ में है, तो सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों, और लाइक भी जरूर करें, ठीक है। कोई भी आपको रीज़न है, कहीं भी आप फंस रहे हैं तो कमेंट करके हम लोग को ज़रूर बताइए, आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा और आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है वो कमेंट के द्वारा सॉल्व कर दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तब तक के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.